हालो गृरिनिंग फिरेंट्स डीटॉक्स फुट पैच के बारे में मैं कुछ बताना चाहता है वेस्टिज का डीटॉक्स फुट पैच डीटॉक्स फुट पैच इस टाइप में एक पाउच में आता है और उसका मेंन बॉक्स इस तरीके का होता है डीटॉक्स फुट्पैश लिखा हुआ, इस तरीके का होता है और ऐसे पाउच आते हैं, इसमें पेर होता है और दोस्टिकर्ज होते हैं, जो चिपकाने के लिए पाउँ में दिये जाते हैं अब मैं इस डीटॉक्स फुट्पैश को इस पॉलिथीन से खोल रहा हूं एक प्यार है इसे हम अलग-अलग कर लेंगे आप देख रहे हैं कि अभी ये प्यूर वाइट है और जब हम सुबह वीडियो इसको दुबारा चेक कराएंगे आपको तो ये आपको ब्लाक मिलेगा जो रात तक की हमारी डी-टॉकसेशन होगा बॉडी से जितना ये इंप्यूर डीज निकालेगा वो निकालके बाहर फैंक देगा बॉडी से अब मैं कैसे लगाना है मैंने पाउं अपने धो लिये हैं और बेट पे बैठ गया हूँ अब इसको हम स्टिकिंग वाले पैड पे चिपका देंगे इसको ऐसे खोलना है वन बाई वन यहां से स्टिकल भी खोल देते हैं और यह ऐसे रख के इसे बीच में लना दिये जाएगा ऐसे ही यह वाला भी खोल लेंगे और इसे भी उसी तरीके से हम चिपका देंगे एक बार निकालने हैं दोनों साइड से स्टिकिंग यह दोनों निकाल दिये हैं हमने इसको भी यहां रख के इसको सेंटर में हम रख के चिपका देंगे अब यह हमने सेंटर में रख के चिपका दिया है अब हम फुट के सेंटर में से center of the foot इसे यह से रखा जाएगा और इसे यहां stick कर दिया जाएगा आपने देखा ही कि यहां लग गया ऐसा ही इस जगा पे दूसरे पाउं पे यहां लगा दिया जाएगा अब यह निकल ना जाए लूज ना हो जाए पाउं हिलता है रात को तो अब सॉक्स एक साथ रखें उस सॉक्स को अब पैन ले ते हम पैन लेते हैं मेरे को आदत है डिटॉक्स पुटपैस लगाने की मैं कईवा लगा चुका हूँ एक बार लगाने के बाद एक सैट लगाने के बाद पांच दिन का कॉर्स होता है पांच दिन के कोर्स में आप इसको यूज़ करने के बाद फिर तीन महिने से चार महिने के बीच में एक पर दोबरा यूज़ करें इतना गैब देना ठीक रहता है अब मैंने इसे चड़ा दिया है अब हम आपको सुबह मिलेंगे और इसकी आपको मैं हालत दिखाँगा कितना डीटॉक्स हुआ है बोड़ी के अंदर से ठीक है जी थैंक यू और गूट नाइट अज सुबह हो गई है रात का वीडियो मैंने आपको दिखाया था जो हमने रात को फूट पैच लाए है और इस सुबह हो गई है और मैं इस फूट पैच को निकाल रहा हूँ और अभी मैंने साउक्स पहले में है आपके सामने मैं इससे अब ये रिवीड करूँ हूँ देखते हैं क्या हागत हुई है देखिए दोस्ता रात को वाइट था वूट पैच अब आप देखिए कितना डिटाउक्स कर लिया है और बोडी ने ये पहला वूट पैच है और आइप पाउग और दुसरे पाउग अबेरी बात है इड़ पैप आपूँ है इड़ आपूँ है ने सेखिए कर दिए बात है और स्मेल भी इतनी गंदी है कि बाद भी सूम नहीं सकता बेयर नहीं कर सकता यह देखें एक यह है और दूसरा यह है दोनों आप देख रहते हैं इतनी हमारी बाड़ी में से चीजें निकल जाती है और हमें बदा नहीं चलता है ओके थैंक यूब